हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मुझे उम्मीद है आज तो कम से कम अच्छा महसूस कर रहे होंगे क्योंकि bitcoin साठ हज़ार डॉलर के ऊपर पहुंच गया है। कहाँ दो चार दिन पहले ये 52,000 डॉलर्स के आसपास भी टिकेगा कि नहीं टिकेगा, ये बात चल रही थी। पचास हज़ार डॉलर पे तो नहीं आ जाएगा या बुल रन ख़त्म हो गया है या आएगा ही नहीं, इसकी बात चल रही थी। और अब हर कोई बोल रहा है साठ हज़ार डॉलर पे आ गया है तो यहाँ पे एक बड़ी बुल रैली ट्रिगर हो सकती है। और हिस्टोरिकली देखते हैं तो ट्रिगर हो भी सकती है। और यहाँ पर अगर 2016 रिपीट हुआ, हाफिंग ईयर आपको पता होगा 2016, 2012, 2020, तो 2016 के अंदर ही सितंबर के अंदर ही बुल रैली शुरू हो गई थी। और कुछ जो है ना इत्तेफाक अगर 2016 जैसा रिपीट हुआ या 2020 जैसी हिस्ट्री रिपीट हुई या 2012 जैसी भी हिस्ट्री रिपीट हुई तो आप कह लीजिए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और उसके बाद अगला एक साल इतना धूम धड़ाका हो सकता है, आपकी कई लोगों की किस्मत चेंज होते दिख सकती है। ये आप रियलाइज कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अगर आप पुराने हो, आठ दस साल से दो तीन जो है आपने ये सीजन देख लिए हैं, जो चार साल का चक्का घूमता है वो देख लिया, तो तो आप एहसास कर सकते हो। लेकिन मेरे ज़्यादातर भाई बहन जो है ना 2022 जब लुटे पीटे पड़े थे या 2021 के बुल रन के पीक पे आए थे, 22 देखा, 23 देखा, मतलब चलता रहा काम, मतलब हमने कुछ कमाया नहीं, ज़्यादातर ललियाली ही देखी। लेकिन अगला जो डेढ़ साल है ना, एक चार साल के साइकिल के अंदर ढाई साल आपने गुजार लिए हैं। हम बार बार इस बारे में रिपीट कर रहे हैं और हम लगातार कुछ कॉइन्स जो डिप के अंदर हैं वो आपके साथ शेयर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें एहसास है कि अगर बुरे हालात हुए तो 15-20% से ज़्यादा कुछ खास यहाँ पे और गिरावट नहीं हो सकती या नुकसान होगा, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। लेकिन अगर बुल रैली ट्रिगर हुई और हिस्टोरिकली देखते हैं जो रिपीट होते दिख सकती है, तो यहाँ पर एक बड़ा खेल आपको होता दिख सकता है और कई कॉइन्स आपको करोड़पति लखपति बनाते दिख सकते हैं कुछ हज़ारों रुपयों जो है रुपयों से। तो ये हमने हिस्ट्री के अंदर देखा है। तो आज भी मैं आपके साथ में तीन से पांच कॉइन शेयर करूंगा। डिप के अंदर है, रिस्क कम है, टॉप हंड्रेड के अंदर है और ऐसा लगता है अगर इनके अंदर रैली आई तो ये टेन एक्स, ट्वेंटी एक्स उससे ज़्यादा भी देते दिख सकते हैं। और यहाँ पर bitcoin को लेके भी क्या मार्केट के अंदर चल रहा है, क्या प्राइस प्रिडिक्शन चल रही है, अब तो एक लाख डॉलर दिसंबर 2024 यूएस इलेक्शन, ये सारी बातें होने लगी हैं और कई लो-, लोग तो बोलने लगे हैं भैया पाँच पाँच लाख डॉलर भी जाएगा अगले दो साल के अंदर। तो ये सारी कहानी क्या चल रही है, bitcoin ईटीएफ वाले क्या चल रहे हैं, इतना कुछ है बताने को और इतना कुछ एक्साइटिंग है समझाने को, समझाने की कोशिश करूंगा और साथ के साथ में जो एक चार्ट निकल के आया उसके बारे में शेयर करूंगा और यहाँ पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन हिस्टोरिकली क्या मिलती है वो सब देने की कोशिश करूंगा।
सिचुएशन कैसी भी हो, जब दोस्तों हम आपके साथ हैं, हम आपका साथ दे रहे हैं, तो आप भी हमारा साथ दीजिए ना। चैनल को सब्सक्राइब करिए, नए हो, और यहाँ पर सब्सक्राइब करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अगला एक डेढ़ साल बहुत ही आपके लिए मज़ेदार होना जो है, हिस्ट्री रिपीट हुई तो हो सकता है और हमें उम्मीद है होना चाहिए। तो उसका फ़ायदा उठाना है कि नहीं उठाना है? तो उसका फ़ायदा उठाने के लिए अगर आप अपना एक्सपीरियंस लेके चलोगे तो 2030 में नंबर आएगा। लेकिन अगर आपको फ़ायदा उठाना है तो पिछले 10 साल में हमने जो गलतियां करी हैं, जो हमने सीखा है, जो हम समझाने की कोशिश करते हैं, वो थोड़ा अगर आपके साथ में ऐड हो जाएगा तो आपको एक एज ही मिलेगी, ठीक है ना। तो इसलिए कहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर और लाइक करो, ताकि हमें भी पता चले हमारे भाई भाई बहन हमसे कितना प्यार करते हैं। और यहाँ पर जब भी ऐसे राउंड फिगर में bitcoin का प्राइस आता है साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, तो एक एक्साइटमेंट अलग हो जाती है। अब राउंड फिगर में पचास हज़ार डॉलर मत ले आना आप, ठीक है, तो टाई टाई फेस भी हो जाती है, ठीक है ना। तो ये इसलिए कह रहे हैं कि साथ बना रहना चाहिए। लेकिन यहाँ पर पहले मैं न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन मार्केट के अंदर क्या चल रही है उसके बारे में थोड़ा समझाऊंगा, फिर मैं आपको बात करूंगा जो एक bullish चार्ट है bitcoin के अंदर भी बाय सिग्नल दे रहा है, और उसके बाद हम कुछ कॉइन्स जो है आपके लिए लेके आएंगे। सबसे पहले bitcoin ईटीएफ के डेटा की बात करते हैं। यहाँ पर one of the biggest buying देखी गई और मज़े की बात क्या है, साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा bitcoin यहाँ खरीदे गए। और सबसे मज़े की बात पता है क्या है, ब्लैक रॉक इसके अंदर है ही नहीं जिसने कल बाइंग करी, और यहाँ पर फिडेलिटी और आर्क जिसकी वजह से मार्केट के अंदर प्रेशर था ना, fifty two fifty three thousand dollars पे आ गया था, उसने ही कल जो है दबा के यहाँ बाइंग करी। तो आप समझ लीजिए क्या खेल करते हैं, सेलिंग करके प्रेशर में लाते हैं, bitcoin माल बटोरते हैं और यहाँ पर फिर बाउंस बैक कर गया। और यहाँ पर हमें ये समझना है, ये लाखों bitcoin लेके बैठे हुए हैं। टोटल सप्लाई अगर देखते हैं पाँच परसेंट से ऊपर के आसपास की सप्लाई ये यहाँ पर लेके बैठे हुए हैं। तो आज जो हमें ये प्यारे प्यारे लग रहे हैं, अच्छे अच्छे लग रहे हैं, जब ये सेल करेंगे, जैसे ग्रे स्केल हमें दुश्मन दिखता है जो और 2021 में वही सबसे प्यारा दिखता था, तो ये भी हमें दुश्मन दिखेंगे। लेकिन आज ये हमारे प्यारे हैं, हमारे प्यारे रतन हैं, तो इनको भैया वॉच करो। और जो ये कर रहे हैं कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। इनकी भी एवरेज छप्पन सत्तावन साठ हज़ार डॉलर के आसपास है। तो जो ये कर रहे हैं, टिकने की कोशिश कर रहे हैं, तो भैया हमें भी टिकने की कोशिश करनी चाहिए। सिंपल सा है, जो आपको कोई इसमें रॉकेट साइंस लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इतना लाखों करोड़ों रुपए लेके बैठे हुए हैं, अगर कोई ये जो है दो चार हज़ार दस हज़ार रुपये की बात होती तो हम भी बोलते हैं यार किस पे भरोसा कर रहे हो। लेकिन इतने बड़े बड़े नाम जो करोड़ों रुपए, ठीक है, अरबों रुपए लेके बैठे हुए हैं, bitcoin के अंदर लगा के बैठे हुए हैं, उन पे तो थोड़ा सा विश्वास या थोड़ा सा दिखाना पड़ेगा ना दिलेरी। लेकिन हिम्मत नहीं होती है जब मार्केट फ्लक्चुएट करती है, पचास हज़ार डॉलर पे आते ही ये सोचते ही टाइट टाइट फिश या दिल की धड़कनें बढ़ने लगती हैं, और ये लाजमी है।
लेकिन यहाँ पर कल एक और बात हुई, वो थी माइकल सेलर। माइक्रो स्ट्रेटजी ने फिर bitcoin खरीदे और बिलियंस ऑफ डॉलर, सोलह हज़ार bitcoin से ऊपर खरीदे और बिलियंस मतलब आठ दस हज़ार करोड़ रुपए तो इनके लिए कुछ होता ही नहीं है, ऐसे खरीद रहे हैं और वो भी साठ हज़ार डॉलर के रेट पे। क्या सोच के खरीद रहे होंगे, मैं तो ये हैरान रह जाता हूँ। और आप भी ये सोच रहे होंगे हमने ना पंद्रह हज़ार पे ख़रीदा ना पच्चीस पे ख़रीदा, हमारा गला छिल गया बोल बोल कर, ये साठ हज़ार डॉलर पे ख़रीद के हम सोच रहे हैं भैया बुल रन आएगा नहीं, पचास हज़ार डॉलर आ जाएगा, पैंतीस हज़ार डॉलर आ जाएगा। ये साठ हज़ार डॉलर पे दस दस हज़ार करोड़ रुपए खरीद रहे हैं और हम दस हज़ार रुपये की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। सोच का फ़र्क है, ये इंस्टीट्यूशंस हैं, ये बड़े लोग हैं और यहाँ ध्यान रखिएगा इनकी एवरेज भी लगभग अड़तीस हज़ार डॉलर के आसपास आ रही है। बाय the dip का परफेक्ट एग्जाम्पल माइक्रो स्ट्रेटजी की बात करते हैं या माइकल सेलर की बात करते हैं, और आप देखो आज भी ये दसियों हज़ारों करोड़ के प्रॉफिट में हैं, सिर्फ bitcoin के अंदर दिमाग लगा के और किसी चीज़ में कुछ किया ही ना हो, ऑल्ट कॉइन्स की बात भी नहीं करी होगी और कभी उनके मुंह से ऑल्ट कॉइन्स के बारे में सुना भी नहीं होगा। तो bitcoin इतना खेल कर सकता है तो ये ऑल्ट कॉइन्स आपको रुला भी सकते हैं बुरे हालात में और अच्छे हालात में आपको इतना कमा के दे सकते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते, और ऐसा हुआ है। इथेरियम एक दो पाँच डॉलर से हमने पाँच हज़ार डॉलर देखा। ऐसे बतेरे कॉइन जो है सोलाना की बात करते हैं कुछ डॉलर से आज डेढ़ सौ डॉलर है और दो सौ डॉलर से ऊपर भी जाके आ चुका है। तो ऐसे अगर मैं बात करता हूँ बी एन बी की, दो तीन डॉलर से एक डॉलर से कहाँ ये छः सौ डॉलर तक चला गया था। तो ऐसे एग्जाम्पल भरे पड़े हैं। और यहाँ पर अगली अगर बुल रैली आई उसके अंदर अगर आपने यहाँ पर कुछ पोजीशन नहीं बना के रखी हुई है तो मौका है, कॉइन शेयर करूँगा। लेकिन और क्या बात है, प्रिडिक्शन की बात क्या आती है, यहाँ पर टॉम ली अगर बात करते हैं फंड स्ट्रेट के, उनकी बात करते हैं तो उनकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रिडिक्शन है, यूएसए के अंदर कोई भी आए, और हम भी यही मानते हैं यूएसए के अंदर कोई भी आए प्राइस तो भैया bitcoin का बढ़ना ही है, जो जिस हिसाब से माहौल बन रहा है और हिस्ट्री रिपीट अगर हुई तो उनका भी कहना है कि एक से डेढ़ लाख डॉलर bitcoin का प्राइस इस साल के एंड में यूएस इलेक्शन के आसपास हो सकता है और अगले दो साल के अंदर मिड फिगर के अंदर हो सकता है, सिक्स फिगर के अंदर तो हो सकता है ये चार पांच लाख डॉलर भी आपको होता दिखे। एक तो ये चीज। दूसरी, स्टैंडर्ड चार्टर्ड की रीसेंट प्रिडिक्शन निकल के आई है, हमें पता है वो बोलते हैं कि ट्रंप आएंगे तो डेढ़ लाख डॉलर और 2025 में ढाई लाख डॉलर की प्राइस होना चाहिए, और उनका रीसेंट अपडेट आया है कोई भी आए भैया एक लाख डॉलर तो bitcoin 2024 में या यूएस इलेक्शन के आसपास आपको नवंबर दिसंबर में देखने को मिलना चाहिए। और जिस हिसाब से मोमेंटम बावन से साठ हज़ार डॉलर कितने दिनों के अंदर आया, उंगलियों पे गिन लो, तीन चार दिन भी नहीं लगे ना।
तो क्या चालीस हज़ार डॉलर यानी यहाँ से डबल होना कोई बहुत बड़ी बात है? जिस हिसाब से अगर ये इंस्टीट्यूशंस मूड में आ गए ना तो ये बड़ी बात नहीं लगती है। लेकिन इसके पीछे के कुछ लॉजिक भी होने चाहिए। हिस्टोरिकली डाटा 2016 रिपीट हो रहा है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये मार्केट के अंदर माहौल क्यों बन रहा है। गोल्ड भी अपने ऑल टाइम हाई पे है और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए सीपीआई का डाटा समझ लीजिए 2021 के बाद सबसे कम निकल के आया, और जो कि कहीं ना कहीं और उम्मीदें बढ़ा देता है कि पहले 25 बेसिस पॉइंट की बात कर रहे थे, एफओएमसी की मीटिंग है 18 तारीख को, 25 बेसिस पॉइंट घटाएंगे, अब उम्मीद है कि 50 बेसिस पॉइंट बढ़ा घटाएंगे और उससे पूरी की पूरी ग्लोबल मार्केट में माहौल बनेगा। एस एंड पी के अंदर भी देखा आपने अच्छा करता दिख रहा है, तो bitcoin भी यहाँ पर कह लीजिए उसको यहाँ पे फॉलो करता दिख रहा है। तो कह लीजिए इसको एंटिसिपेट करके भी मार्केट के अंदर माहौल अच्छा बन रहा है। तो ओवरऑल सिनारियो, और जो अब हर कोई एक लाख डॉलर की बात करते हैं, सीएनबीसी की बात करते हैं, सबकी प्रिडिक्शंस अब अच्छा पॉजिटिव पॉजिटिव बोले जा रहे हैं। तो कह लीजिए जब माहौल बनाया जाता है तो ऐसे ही इस टाइम पे आपको ज़्यादातर बुरी बातें सुनने को नहीं मिलेंगी, सब अच्छा अच्छा सुनने को मिल रहा होगा cryptocurrency के अंदर। और ये अगर एक दो तीन महीने कंटिन्यू रहा तो ये भैया सिक्स फिगर यानी कि एक लाख डॉलर के आसपास bitcoin का प्राइस दिख सकता है। अब मुद्दा क्या आता है, एक लाख डॉलर तो दिख जाएगा भैया, हमारे पास नहीं है bitcoin, हमारे पास नहीं है इथीरियम, हमारे पास तो है भैया ऑल्ट कॉइन्स, उनका क्या होगा? ये मत भूलिएगा, bitcoin को फॉलो करते हैं ऑल्ट कॉइन्स, तो वो भी आपको पंप करते दिखेंगे। और bitcoin अगर डेढ़ लाख ढाई लाख डॉलर पहुंच गया ना, यहाँ से थ्री फाइव एक्स अगर पहुंच गया, तो ये जो ऑल्ट कॉइन्स हैं ये आपको टेन ट्वेंटी फिफ्टी और कई कॉइन्स हंड्रेड एक्स भी आपको आते इस bull season के अंदर दिख सकते हैं। तो इस बारे में कुछ कॉइन्स मैंने सिलेक्ट किए हैं, थोड़े अलग कॉइन्स हैं टॉप हंड्रेड के अंदर है, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इतना कुछ डाटा है और मैंने अभी तक फ़ोन नहीं देखा है, ये पूरी रात रिसर्च करी है और दिमाग में सब रख के जो है आपके सामने मैं बताए जा रहा हूँ जैसे जैसे दिमाग में आ रहा है। इसलिए कहते हैं भैया एफर्ट्स लगते हैं, मेहनत लगती है, सपोर्ट किया करो, ठीक है, अपने भाई को, क्योंकि इत, एक बटन दबाने में सब्सक्राइब के और एक लाइक करने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। लेकिन यहाँ पर हिस्ट्री कैसे रिपीट हो सकती है उसको समझिएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन इतनी इंफॉर्मेशन है, ये वीडियो शायद आपके मिस करनी भी नहीं चाहिए। क्यों? अब हिस्ट्री 2016 के अंदर हाफिंग हुई थी, 2020 के अंदर हाफिंग हुई थी। 2016 के अंदर एक, क्योंकि आप देखते हो ना सितंबर बहुत बुरा होता है, और यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात क्या है, 2016 से में सितंबर के अंदर ही बुल रैली शुरू हो गई थी और फिर अगला एक डेढ़ साल जलवा जो है चला था। ऐसा लग रहा है कि हो सकता है, क्योंकि अब जो है सितंबर के अंदर bitcoin का प्राइस ग्रीन है, fifty eight thousand dollars, fifty nine thousand dollars की क्लोजिंग थी और उसके ऊपर साठ हजार डॉलर यहाँ चल रहा है। अगर वही रिपीट हुआ तो हमारे लिए तो भैया बुल रन सितंबर में ही शुरू होगा, जिसकी थोड़ी आशंका थी, लेकिन जब पचपन बावन हजार डॉलर पे आया तो ऐसा लगा कि भैया चलो ये तो यार इस महीना भी धोखा दे गया।
लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बात है, वो आप ऑब्जर्व कीजिएगा, 2015 के अंदर भी सितंबर ग्रीन था और फिर हमने 2016 के अंदर भी जो है सितंबर ग्रीन देखा। अब इस डाटा को थोड़ा सा ऑब्जर्व कीजिएगा, उससे आपको आइडिया लगेगा। और 2015 के और 2016 के सारे महीने ग्रीन थे, आखिरी चार की बात करता हूँ, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। और ऐसा ही लग रहा है 2023 के अंदर हमने देखा सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ग्रीन थे और फिर दो इस हाविंग ईयर 2024 के अंदर अभी सितंबर ग्रीन हो गया है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ग्रीन होते दिख सकते हैं। ये भी ना मानो तो 2000 आप बीस भी ले लो तो हमें पता है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तो हमें अच्छे होते दिखेंगे। 2020 के अंदर 160% रिटर्न दिया था इन तीन महीने के अंदर, 2016 के अंदर 60% रिटर्न दिया था। तो अगर उसका आधा भी करता हूँ या मैं कहता हूँ यार 60% 50% ही दे दे, तो भी यहाँ से आप कह लीजिए नब्बे हज़ार से एक लाख डॉलर bitcoin का प्राइस जाता दिख सकता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये डाटा आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। लेकिन आज के जो चार्ट है ना, उसको भी हमें मिस नहीं करना चाहिए। और वो चार्ट क्या कहता है उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। ये है हैश रिबन। हैश रिबन की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर ब्लू डॉट बनता है ना हिस्ट्री के अंदर, अगर आप देखते हो तो यहां पर एक बाय सिग्नल है टेक्निकली है। और जब भी ऐसा हुआ है ज्यादातर के अंदर हमने एक बड़ी रैली देखी है। 2000 अगर आप 23 में आओगे, जब अट्ठारह हज़ार डॉलर के आसपास bitcoin का प्राइस था, पंद्रह बीस हज़ार डॉलर के नीचे ये सिग्नल आया था ब्लू डॉट का, यानी कि बाय का। और उसके बाद bitcoin हमें पता है पिछहत्तर हज़ार डॉलर गया ना कुछ महीनों के अंदर। क्योंकि ये मंथली कैंडल ले रहा हूं तो इसमें थोड़ा बड़ा सोचना पड़ेगा, अगला छः महीने से एक साल डेढ़ साल सोचना पड़ेगा। ऐसा ही 2020-21 के अंदर आया था और हमने देखा कहाँ पहुंचा, 69,000 डॉलर्स पहुंचा था ना, कुछ हज़ार डॉलर से। ऐसा ही सिग्नल आया था 2016 के अंदर और फिर हमने बीस हज़ार डॉलर bitcoin का प्राइस देखा था ना। तो ऐसा ही 2014 में भी हुआ था। तो मतलब ये जो बाय का सिग्नल जब भी आया है ज़्यादातर उसके बाद हमने एक बड़ी रैली फॉलो करते देखा है। और अगर bitcoin अच्छा करेगा तो भैया ऑल्ट कॉइन्स भी हमें मज़े यहाँ पे दिला सकते हैं और इसको हमने फोकस करना है। ठीक है, ये चीज़ उम्मीद करता हूँ ये इंटरेस्टिंग चार्ट भी आपको अच्छा लगा होगा। और बार-बार कहते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन आप भी मानते नहीं हो, cryptocurrency होल्ड करने में तो बहुत ढीठ हो, लेकिन लाइक भी थोड़ा सा कर दिया करो, ठीक है ना, क्योंकि ये इंफॉर्मेशंस आज शायद आपको रियलाइज़ नहीं हो, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा जो रियलाइज़ करोगे कि हाँ यार काश हमने थोड़ा और ध्यान दे लिया होता। और जो पिछले हम छः महीने से आपको बोल रहे हैं ध्यान दे लो, ध्यान दे लो, टाइम है, मौका है, क्योंकि जब रैली आएगी मौका निकलेगा तो आप पकड़ भी नहीं पाओगे। अब यहाँ पर शॉर्ट टर्म में फटाक से bitcoin का प्राइस को ले लेते हैं। यहाँ पर जैसा हमने चार तीन जो है सर्कल बनाए हुए हैं, चार सर्कल, अभी जो है 50 डे मूविंग एवरेज का रेजिस्टेंस इसने ब्रेकआउट किया। इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये भी एक बड़ा बुलिश सिग्नल है डे कैंडल के अंदर। अगर वीकली कैंडल भी इस हफ्ते की क्लोज हो जाती है तो समझ लीजिएगा ये भी बुलिश सिग्नल होगा। लेकिन एक जोन है या 200 डे मूविंग एवरेज की बात करते हैं जो कि लगभग sixty four sixty five thousand dollars पे आती है, वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है। अब अगला लेवल ये होना चाहिए। अगर सपोर्ट की बात करते हैं फिलहाल तो साठ हज़ार डॉलर की आप कह लीजिए fifty eight, fifty nine thousand five hundred dollar support है। अगर यहाँ नहीं टिकता तो हमारा सर्कल नंबर थ्री जहाँ पे fifty six, fifty eight thousand dollar की सपोर्ट है, वो इसके लिए सपोर्ट का काम यहाँ करना चाहिए। शॉर्ट टर्म में हो, लाइंस पे ट्रेड करो। लाइन पे ट्रेड करने वाले ही कितना ही कुछ जो है ऊपर नीचे में कमा लेते हैं, और ये स्टॉप लॉस के साथ में करोगे तो कितना मौका दिया। कुछ चार्ट से अलग ज़्यादा कुछ कर रहा है क्या? नीचे चैनल की सपोर्ट है, फिबोनाची की रेशियो है, ईटीएफ की बाइंग की है, ऊपर रेजिस्टेंस है तो वहाँ थोड़ा सा हो सकता है करेक्शन करते दिखे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर शॉर्ट टर्म में पैसा बनाने का मौका देती हैं, लेकिन थोड़ी समझदारी से, रिस्क उतना लो जितना आप झेल सको, और यहाँ पर अपने फाइनेंसेस को पूरा ऑब्जर्व करके करिए चलिए। और हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है, हम अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, अपनी नॉलेज शेयर कर रहे हैं। आप भी थोड़ा सा अपना रिसर्च करना शुरू करो, मेहनत करो, अभी भी थोड़ा मौका है, और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर पूछिएगा। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें उम्मीद करता हूँ आपको bitcoin को लेके या जो माहौल बन रहा है उसको लेके थोड़ा सा अच्छा यहाँ लग रहा होगा और माहौल अच्छा बनता दिख भी रहा है। लेकिन अगर bitcoin की डोमिनेंस 57 58 अगर देखो इस टाइम पे अपने पीक पर है, अपने बॉटम के पास में, यानी कि आप कह लीजिए बेयर मार्केट के बाद अब अपने पीक पे है। ये ज़्यादा से ज़्यादा हमें लगता है 60 तक जा सकती है। लेकिन यहाँ से अगर देखते हैं पिछले 3-4 बार इसने कोशिश की और आप कह लीजिए fifty seven, fifty eight thousand dollars एक रेजिस्टेंस जोन होता है bitcoin की डोमिनेंस के लिए, और ये एक सिग्नल है। bitcoin भी बढ़ता दिख सकता है या bitcoin यहाँ स्टेबल भी होता है तो ऑल्ट कॉइन्स के अंदर एक सडन पंप आपको देखने को मिल सकता है, जिसका ये सारे alt coins wait and watch कर रहे हैं। ये भी एक इंडिकेटर सिग्नल की तरह आप यहाँ पे लीजिएगा। बहुत कुछ बोलना पड़ता है, बहुत कुछ है बताने को, लेकिन मेरे भाई बहन कई बोलते हैं यार छोटी वीडियो बनाओ, छोटी वीडियो बनाओ। इतनी सारी इन्फॉर्मेशन के साथ कैसे बना दूं, और इतने इमोशंस के साथ में इतनी सारी बातें करने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। यहाँ पैसा कमाने ही बैठे हो ना, यहाँ पैसे के लिए आए हो ना, या भैया टाइम पास करने आए हो। अगर आपको भैया कुछ ऐसा चाहिए कि यहाँ टाइम पास हो रहा है तो भैया I think ये वीडियो आपके लिए नहीं है। अगर आप एक्चुअल में थोड़ा कुछ समझना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो भैया यहाँ पर हम आपका साथ इतने टाइम से दे रहे हैं, तो यही हम बोल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम पाँच, तीन से पाँच कॉइन जो मुझे लगता है जो अच्छा करते दिख सकते हैं इस रैली के अंदर, और वो फाइव, टेन, ट्वेंटी एक्स तक का भी potential रखते हैं। और कई कॉइन जो है नए सीज़न को, अपने पहले सीज़न को देखेंगे और यहाँ पर और आप कह लीजिए ऑलमोस्ट अपने बॉटम के आसपास हैं।
लेकिन उसमें सबसे पहला कॉइन है near प्रोटोकॉल। इसका ऑल टाइम हाई 20 डॉलर से ऊपर था, एक डॉलर आ गया था बेयर मार्केट के अंदर और अभी भी चार डॉलर के आसपास, साढ़े तीन चार डॉलर से नीचे हम कितना बोल रहे हैं एंट्री ले लो। तो यहाँ से ये फाइव एक्स का potential तो रखता ही है ना, अपना ऑल टाइम हाई तो छूता दिख ही सकता है ना। तो ये पूरी उम्मीद रखते हैं कि हाँ बीस डॉलर, लेकिन हो सकता है ये चालीस से पचास डॉलर भी इस रैली के अंदर लगाता दिखे और इसका, इसके अंदर ही potential है। अगर सात ट्रिलियन की मार्केट कैप कहते हैं ओवरऑल बनेगी तो ये इसके लिए पॉसिबल है। ऑल टाइम हाई तो हमें ये लगता है कि छूता दिख ही सकता है। तो इस कॉइन पे नज़र बना के रखिएगा, चार डॉलर के आसपास मिल जाए, साढ़े तीन डॉलर के आसपास मिल जाए तो आप एंट्री बना लीजिएगा। दूसरा कॉइन है ftm, fantom की बात करते हैं। इसने भी कुछ खास नहीं किया है, एक रेंज के अंदर यहाँ ट्रेड कर रहा है। अभी जो इसका प्राइस चल रहा है वो चल रहा है लगभग ज़ीरो पॉइंट फोर डॉलर के आसपास। अगर यहाँ एक एंट्री मिल जाए तो एक एंट्री बनाई जा सकती है और एक एंट्री लगभग ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव डॉलर के आसपास मिल जाए तो एंट्री बनाई जा सकती है। इसके अंदर भी हमें उम्मीद है ये अच्छा करता दिख सकता है और एक potential ये कॉइन भी रखता है। इस कॉइन पे भी नज़र बना के रखिएगा। तीसरे कॉइन की बात करते हैं, वो है pyth, P Y T H. यहाँ पर अगर इसका पीक देखते हैं वो एक डॉलर से ऊपर है और इस टाइम पे इसका प्राइस चल रहा है ज़ीरो पॉइंट टू नाइन या आपके लिए थ्री डॉलर के आस, ज़ीरो पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास। एक एंट्री यहाँ और एक entry zero point two five dollar पे मिल जाए तो एंट्री बनाने की कोशिश कीजिएगा। उम्मीद है ये एक डॉलर तो कभी भी लगातार दिख सकता है, लेकिन ये उम्मीद है क्योंकि अभी नया अपना जो है वो फेज़ देखेगा या अपना नया पहला बुल रन देखेगा, उम्मीद है ये भी मल्टीपल टाइम रिटर्न देके जा सकता है और इस कॉइन पे भी नज़र बना के रखिएगा। अगर मैं बात करता हूं, एक और कॉइन है सोलाना ब्लॉकचेन के लिए बहुत सारा कुछ हुआ और सोलाना ने इतनी हाई बनाई और उसका डेक्स जो है jupiter, यहाँ पर देखते हो तो इसका हाई है लगभग दो डॉलर का और इस टाइम पे इसका प्राइस चल रहा है ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन डॉलर के आसपास। एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है और एक एंट्री ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव डॉलर पे मिल जाए तो एंट्री बनाई जा सकती है। पूरी उम्मीद है बुल रन आएगा तो सोलाना के जो है कॉइन भी ब्लॉकचेन के ऊपर भी अच्छा करते दिखेंगे और ये तो डेक्स है तो ये भी आपको अच्छा करता दिख सकता है और ये जो है डेढ़ से दो डॉलर तो कभी भी जाता दिख सकता है, लेकिन हमें लगता है ये भी मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का potential रखता है। Aptos टॉप फिफ्टी कॉइन्स के अंदर आता है और इसकी यूटिलिटी भी हमने कई बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इसकी ट्रांजैक्शन फास्ट होती है। और ये अगर देखते हैं एक रेंज बाउंड अभी दिख रहा है, अभी रिसेंटली ये बीस डॉलर के आसपास आ गया था, अब हाई लगा के नीचे दोबारे से अभी साढ़े पाँच डॉलर के नीचे आ गया था। अब यहाँ पर साढ़े पाँच, पाँच डॉलर या हमने कितना बोला भाई ले लो, छः डॉलर के नीचे मिल रहा है, साढ़े पाँच डॉलर के नीचे मिल रहा है। अगर एंट्री बना सकते हो और अगला छः महीने से डेढ़ साल दे सकते हो तो ये पंद्रह बीस डॉलर जाना इसके लिए बड़ी बात नहीं है। हम देख रहे हैं हाँ ये कोई बड़ी बात नहीं है, पचास डॉलर भी आपको लगता दिखे, ये भी potential रखता है टेन एक्स या उससे ऊपर का भी।
बाकी दोस्तों, हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है और कोई कॉइन जो आप चाहते हो हम कवर करें, नीचे कमेंट में हमसे पूछेगा, हम कोशिश करेंगे उनके बारे में भी आपको बताने की और कवर करने की। लेकिन अपनी रिसर्च ज़रूर करो और यहाँ पर ध्यान रखिए, जो भी करो रिस्क उतना लो जितना आप झेल सको। और ये चार पांच कॉइन्स और पीछे हम लगातार पिछले पंद्रह दस दिन से बना रहे हैं, लिस्ट बता रहे हैं आपको, इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हम कॉन्फिडेंस हमें तो है कि मार्केट में एक बुल रन ट्रिगर होगा और इसलिए हमने पहले से ही शुरुआत कर दी थी। Fifty two, fifty four thousand dollars पे भी आपके साथ कॉइन शेयर कर रहे थे ना। तो ये कॉइन्स की लिस्ट बनाओ और इससे अगले छः महीने, एक साल, डेढ़ साल बाद हमारे से, हमारे साथ कंपेयर करो कि भैया किस कॉइन ने क्या किया या क्या उखाड़ लिया, जो आप कह रहे हो कुछ हुआ भी कि नहीं। तो ये मेहनत आपको भी तो करनी पड़ेगी ना, सिर्फ वीडियो देख के चले जाओगे तो ये इससे काम नहीं चलने वाला। थोड़े एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, लिस्ट बनानी पड़ेगी, उसको समझना पड़ेगा और उसके आज का प्राइस क्या है, छः महीने बाद क्या हुआ, एक साल डेढ़ साल बाद क्या हुआ, तब समझ में आएगा। और यहाँ से हमारा नीचे गया ऊपर गया कैसे पता चलेगा? थोड़ी मेहनत करो ना, कॉपी पे लिखना तो शुरू करो। इससे आपको भी, आपकी आंखें भी ट्रेन होंगी कि हाँ ये कॉइन मेरे लिए सही था, ये कॉइन सही नहीं था। ये सारी चीज़ें आपको मेहनत करनी पड़ेगी और अगला एक डेढ़ साल भैया मेहनत कर लो, क्योंकि ये एक बड़ी मार्केट के अंदर आपको अपॉर्चुनिटी है और शायद ये एक डेढ़ दो महीने बाद हो भी ना। क्यों? क्योंकि यहाँ से उम्मीद है अगर bitcoin एक लाख डॉलर पहुंच गया तो ये भी आपको डबल ट्रिपल कॉइन होते दिखेंगे। फिर उस रेट पे लेते भागते फिरोगे जैसी सारी आम जनता लेते फिरेगी, तो क्या फ़ायदा हमारा वीडियो बनाने का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको वीडियो पसंद आई होगी। कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। ट्विटर टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसे कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश करें, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।